नमस्कार साथियों आज हम बात करेंगे बैई किसी भी देश में आप रहते हैं तो आप आप कमाने के लिए जाते हैं अच्छी बात है लेकिन वहां से कुछ आपको यह लगता है कि घर के लिए परिवार के लिए कुछ सामान भेजने की आपकी इच्छा होती होगी जिगास्य होती होगी जी हाँ और इस आप सामान किस तरह से क्यूंकि यार आप दो साल से तिन साल से आते हैं या फिर आपको लगता है कि नहीं यार हम कोरियर करवा देते हैं ताकि जंजटी खतम होजाए सामान सिता गर पहुंजाएगा दो रुपे लगेंगे कोई बात नहीं पहले बाताखों सांसावे साथ में लेके आते हैं कि इतना सामान नहीं ला सकते ऐसकते साथ में और तो यह करते हैं तो यह विडियो आप देख लीजिए ताकि आपको भी इन देखेश समादान इस वीडियो में होगा समस्याओं को सामना भी नहीं करना पड़ेगा अलाएं कि एक दो वीडियो मैंने पहले भी बनाए इससे रिलेटेड लेकिन यह अभी एक न्यूज और आई है मेरे पास में इर्फान ने सवदी अर्बिया से बता दूं कोरियर किया था जी हां क तो आया जी आपका पार्शल लेकि लेकि जाईए तो जैसे वह बंदा अब देखे इस बंदे ने हो सकता वह सब्सक्राइब यह सवदी से भी आ गया उससे बाद में कौरियर करवा जिए साथ में तो कोडियर बाद में पहुंचा घर वो पहले आ गया जैसे यह बंदा को ल लग रहा है तो अधिकारी हैं आपको पता इतना ही थोड़ी मानते हैं उन्होंने मना कर दिया कि हम तोल नहीं करेंगे आपका सामान पेक्ट है इसको लेके जाओ और आपका जो भी बुक्तान है वह आपने पहले कर दिया मेटर खतम जी हां लेकिन उसको डाउट था उन्होंन निकला जी हां फिर उसको अब नाइन किलो वेट कम होने का मतलब भाई दिमाग तो खराब होता है कि पैसे दिये उनके बाजू दिये प्रोब्लम क्यों आई तो उन्होंने शिकायत करी कहां पर अपने नियर में पुलिस स्टेशन में पुलिस स्टेशन को फोन करके बोल दि एक किलो कांजू एक किलो बादाम एक किलो पिस्ता और इस तरह के चीजें गाइब थी जी हां पांच गड़ी वोच गाइब थी तो इरफान ने बताया कि मेरा इतना वजन था ये मेरे पास एविडेस है तो भाई पुलिस भी क्या करेगी पुलिस को सामने दिख रहा है कि स सामान 30 किलो का इविडेंस इसके पास रशीद है इसके सबूत है तो सामान पाकी गड़ी का तो चलो उनको नहीं बता लेकिन यह तो अन्या कि 30 किलो वजनता 30 किलो पूरा नहीं हो रहा है तो भाई पुलिस ने फिर उसके मुग्दमा दर्ज करके पुलिस जांस करेगी कि य अगर आप भी कोरियर करते हैं तो आपको किन बातों का साबदान रखना चीए जी हां तो मैं कुछ 57 पॉइंट आपको बता दूंगा इन चीजों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी दिक्कत भी होगी तो उसका समादान आप कर पाओगे क् यहीं होता कि उसमें नॉर्मल समान उसमें महिंगा समान भी हो सकता है क्वालिटी वाला जो पांशाट लाख रुपे का माल हो सकता है जो आपके साथ अगर चिटिंग हो जाए तो आपको दिक्कत होगी ना फिर तो आपको देखिए साफदानी बथने की मैं बात करूं तो पहली बात तो है आपको जब भी कोरियर बेजने का खयाल आए तो रजिस्टर्ड आपको मैं वो देखना है कोरियर कारगो वाला रजिस्टर्ड मतलब होता है गोर्मिंट अथुराइज होते हैं बहुत सारे उनी के दावर आपको अपलाई करने हैं कोशिस करनी है और कोशिस भी यह करनी है कि उनकी दाइरेक्ट पहुंच आपके घर तक हो यह नहीं कि थर्ड पार्टी फौर्थ पार्टी के दौरा ऐसे पहुंचे तो उसमें गडबड होने के पूरे पूरे चांसिस रहते हैं लास्ट मैं बता हूंगा सामान को निकाल लेता है कहां गडबड होती उस कि हमने आपको दिया है पूरा स्लिप लेके उनकी महर लगवा के उनके साइन करवा लो स्लिप में कि यह समान मैंने इस कोरियर में डाला है दो पूइंट नमबर हो गए तीसरा नमबर आप वीडियो बना सकते हैं जब आप समान पेक कर रहे हो क्योंकि समान उनके सामने आप पेक करते हो तो उसका वीडियो बना सकते हैं कि यह देखिए जी यह मोबाइल मैंने इसमें डाला मैंने यह पैन इसमें डाला मैंने यह इसमें डाला इस तरह से आप यह सामान पूरा डालके वीडियो में दिख जाएगा वीडियो आपके पास सेप रहेगा जी हां अगर आप दो की हैं वहीं पर वजन कर लिए कि ये म्रा यतना वस्रीप आ यह ना सबक्रीप यह दस से पंदरा दिन में इतने इतने टाइम में पहुंच जाएगा तो आप उसका एक एप बने होते हैं मोबाइल पे लोकेशन आज के लिए हम अमेजन से समान मंगाते हैं 40 रुपे का उसकी तो लोकेशन मिलती है हमें चेक कर सकते हैं कि कहां पहुंचा है बॉंबे से निक पहुंचा है तो पूरी जिम्मेदारी इंस्वरेंस कंपनी के होती है इंस्वरेंस कंपनी को वह कलेम आपकी सामान का देना होगा जी हां साथ नंबर पॉइंट पे अगर आपको लगता है कि सामान घर पहुंच गया उसमें गडबड और यह जैसे इर्फान के साथ में पूरेगी और आपको 100% पोजिटिव एंस पर इसका मिल जाएगा जी हां अब मेरा जहां तक ओपीनियन है कि यह सामान निकालता कोन है कम क्यों होता ऐसे तो नहीं होता कि आपने वहां से 50 किलो बेजदियार गरहते 40 किलो सामान गिस गया रस्ते में गिसता तो नहीं है कम त सारे लोग ताला नहीं लगाते भूल जाते हैं कई बैक्स की जो है ना वह ऐसे रह जाते हैं चेन ओपन हो जाती हैं तो वह सामान निकालते हुए कि वीडियो वाइरल होते हैं एरपोर्ट में जो डिलीवरी बोई होते हैं जो अंदर सामान पटकने का काम करते हैं समझ गया बात को यह 100% वहीं से सुरुआत होती है जो delivery boy होते हैं delivery boy कहीं से लेके कहीं तक भी हो सकते हैं वो समान बीच में निकाल के 400 BC करते हैं जो ऐस थाई नुकरी पे होते हैं आज उन्होंने जो इनकिया मेने बात छोड़ देना है समान वो उसका किसका चोरी वा क्या वा उनकी कोई responsibility नहीं होती है और वो इसी तरीके से समान भी वो देख लेते हैं कि यह पेक पेकिंग का important भाग होता वे पैक अच्छी तरह से करोगे तो आसान नहीं है समान निकालना लेकिन पेक अगर नॉर्मल तरीके से रस्यों से बांद के कर दोगे पैक तो रस्य तो खोली जा सकती है खौलके समान निकालके वापस उसी तरीके से वापस बांद देंगे तो आपको पता नह लगेगा तो पेकिंग सबसे इपोर्टेंट है इस तरह से करें कि माईका लाल कोई खोलने से के गर पे आप खोलो ना तो उसको काटना ही पड़े खुलेगा नहीं वह इस तरह से आपको पेकिंग करने चाहिए रसी आप उपर बांद सकते हो सपोर्ट के लिए लेकिन रसी तो खुल के वापस बन जाएगी समझ रहे हो तो उसको टेपिंग से या फिर ऐसी कोई टेप हो बहुत सारी टेप ऐसी होती है जो विदेश में मिलती इंडिया में नहीं मिलती है बहुत सारी चिपकाने के उप्षन होते हैं जो एक बार चिपके उसको फाड़ सकते हैं लेकिन उतरेगा नहीं वो दुबारा नहीं चिपकेगा ऐसी बहुत सारे होते हैं जो रजिस्टर डाग आती है ना वो चिपका के बेचते हैं उसको फाड़ा ही जाता है फिर दुबारा चिपकता नहीं हो खुल गया तो ऐसी चीजों का आप ध्यान रखें और यह 100% डिलीवरी बो लोग आप आपको टेंसल लेने की जुरूत नहीं है वह सारे लोगों का समय पर नहीं मिलता है या रास्ते में गुम हो जाता है तो यह रिस्पॉंस्बिल्टी उनकी उत्यवा इंसुरेंस करवा के रखें जरूरी और यह आप नोट करवा सकते हैं उनसे कि समान घर पे नही समान घर पहुंचाने का तो उनकी से आप कलेम करके अगर वो नहीं आपका समादन करते तो उनके खिलाब में भी आप शिकाय दर्ज करवा सकते हैं मुग्दमा दर्ज करवा सकते हैं कि मेरा समान रस्ते में चौरी हो गया और यह जिम्मिदारी इनकी है क्योंकि आपने प्रब्लम नहीं आने वाली है मिलते हैं नेक्स वीडियो में जान करिए अच्छी लेगे तो लाइक शेयर करिए जेहिंग जेव